ग्वालियर कलेक्टर कौशलेंद्र विक्रम सिंह ने जानकारी देते हुए बताया कि डबरा निवासी 80 वर्षीय वृद्ध गंगाराम को 9 मई जयारोग्य अस्पताल में भर्ती कराया गया था, जहां उनकी 10 मई को उनकी मृत्यु हो गई थी। जांच में पता चला कि उन्हें पहले से हाइपरटेंशन, हार्टडिजीज, शुगर आदि की बीमारी थी। साथ ही उनकी कोरोना की जांच भी कराई गई थी, उसमें कोरोना संक्रमण के भी लक्षण थे। पर आज आई रिपोर्ट से स्पष्ट हो गया कि 80 वर्षीय मृतक व्यक्ति गंगाराम कोरोना पॉजिटिव थे।
आज ग्वालियर में 80 साल के बुज़ुर्ग डबरा के जो निवासी थे, उनकी डेथ हो गई है। उनको पहले से हाइपरटेंशन और हार्टडिजीज़ और इस प्रकार से बीमार, शुगर इस प्रकार से बीमारियां थीं और साथ में उन्हें कोरोना का संक्रमण भी पाया गया है। तो वो 9 तारीख को शाम को हमारे जेएच में भर्ती हुए थे और उसके बाद अगले ही दिन उनकी डेथ हो गई थी और बाद में आज उनकी कोरोना की जांच रिपोर्ट पॉजिटिव पाई गई है। तो हम एरिया को कंटेनमेंट कर रहे हैं, कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग कर रहे हैं और उनको संक्रमण जहां से भी सोर्स है, चाहे उनका जहां भी बाहर हॉस्पिटल से इलाज चल रहा था वहां भी बात कर रहे हैं। तो उस एरिया को जो है कंटेनमेंट करके सील्ड किया जा रहा है।
Dabang News के लिए मनोज चतुर्वेदी की रिपोर्ट।